आज हम लोग बात करेंगे भूगोल का जो पहला चैप्टर है इसके घ खंड को, ठीक है? यानी कि घ खंड में हम लोग बात करेंगे khanij sansadhan के बारे में। आप लोगों ने जो है क ख ग खंड तक समाप्त कर दिया है बच्चों, ठीक है? पिछले खंड में हम लोगों ने वन और वन्य प्राणी संसाधन के बारे में पढ़ा था, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही व्याख्या के साथ। इस चैप्टर में हम लोग बात करेंगे खनिजों के बारे में, ठीक है? अगर हमको कोई पूछता है सर भूगोल में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चैप्टर कौन सा है, तो मैं उसको हमेशा यही बताता हूँ khanij sansadhan पढ़ लो, यहाँ से आपका चार से पाँच अंक का प्रश्न हमेशा ही रहता है। यानी कि इस चैप्टर का कोई चीज़ ऐसा नहीं है जिसको छोड़ सकते हो आप। I think सबसे पहला जो स्क्रीन में आपको दिख रहा है खनिज, यही पूछ लिया गया है दो हज़ार इक्कीस में और बार-बार पूछ लिया जाता है खनिज किसे कहते हैं, खनिज को परिभाषित कीजिए। इसलिए आपको इस चैप्टर को बहुत अच्छी तरह से क्लियर कर लेनी है और बहुत ज़्यादा लेंदी भी नहीं है, कुछ फैक्ट आपको याद रखनी है और कौन-कौन सा क्वेश्चन आपका पिछले पहले पूछा गया है दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार बाईस तक और कौन सा क्वेश्चन आपको अगले साल पूछने वाले हैं, मैं सारा चीज़ बताऊंगा यहाँ पर, ठीक है? तो अच्छी तरह से बैठ जाइए, आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है आपका खनिज किसे कहते हैं। तो खनिज ऐसे भौतिक पदार्थ जो खनन से खोदकर निकाले जाते हैं, किससे? खान से, यानी कि एक भंडार से निकाला जाता है। भंडार मीन्स भूपर्पटी जो होती है, भूमि की जो ऊपरी परत होती है उसके गर्भ से, उसके अंदर से, इसी को बोलेंगे खनिज। जैसे लोहा, अभ्रक, कोयला, बॉक्साइट, ये क्या है? तो ये खनिजों से ही, ये खनिज के प्रकार है। खनिज निश्चित रासायनिक संयोजन एवं विशिष्ट आंतरिक परमाणविक संरचना वाले ठोस प्राकृतिक पदार्थ को कहा जाता है। यानी जो खनिज जो है इसका दूसरा यहाँ पर बात कर रहा है कि ये रासायनिक संयोजन विशिष्ट आंतरिक परमाणुक संरचना वाले ठोस प्राकृतिक पदार्थ को कहा जाता है। हमारा स्थल मंडल किससे बना है? चट्टानों से बना है तथा चट्टानें जो है किससे बनी है? तो खनिजों के सहयोग से बनी है। भारत में लगभग एक सौ से अधिक प्रकार के खन, मतलब खनिज पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट लिख लीजिए आप लोग अपना कॉपी में, वी वी आई, यानी कि आपका क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत में कितने प्रकार के खनिज पाए जाते हैं, तो लगभग लगभग एक सौ से अधिक खनिज पाए जाते हैं। जी एस आई, इसका फुल फॉर्म आप लोग जल्दी नोट डाउन कर लीजिए बच्चों, geological survey of India, G S I. तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग एवं निजी क्षेत्र की कंपनियां इस दिशा में कार्यरत हैं। यानी ये सारी कंपनियां ऐसी है जो क्या कर रहा है, खनिज संसाधनों की खोज में लगा हुआ है। यानी कि कोयला का भंडार कहाँ पर है, लोहे का भंडार कहाँ पर है, एल्युमिनियम का भंडार कहाँ पर है, यानी बॉक्साइट का, अभ्रक का भंडार किस पर कहाँ से, तो ये लोग इसका पता करते रहता है। इसमें स्पेशली रूप से जो आपका है वो है G S I, geological survey of India. अभी तक दो हज़ार से अधिक खनिज की पहचान की जा चुकी है, परंतु 30 खनिज आर्थिक दृष्टि से विशिष्ट महत्व रखते हैं। यानी कि 2000 से अधिक खनिजों की पहचान की जा चुकी है, लेकिन इम्पोर्टेंट कितने खनिज हैं? सिर्फ और सिर्फ 30, जो आर्थिक दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्व रखती है, यानी कि देश के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, देश की अर्थव्यवस्था में बहुत ज़्यादा योगदान दिलाती है। जैसे अगर बात की जाए, अगर खनिजों में कौन इम्पोर्टेंट है, जैसे बॉक्साइट, जैसे लोहे का खनिज जो आता है जिससे ढेर सारे चीज़ बनाया जाता है, जितने भी मशीनें हैं, जिसे जितनी भी फैक्ट्री है, साइकिल, ढेर सारे चीज़ों में आपका लोहा का निर्माण प्रयोग होता है बच्चों। घर में तो घर बनेगा या कोई मेडिकल बनेगा या आपका कुछ भी हॉस्पिटल, स्कूल कुछ भी बनेगा तो वहाँ पर लोहे की छड़ों का उपयोग होगा ही होगा, है ना। इस प्रकार से ये सब क्या है, आर्थिक दृष्टि से बहुत ही महत्व रखते हैं। खनिज सामान्यतः दो प्रकार के होते हैं, धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज, ठीक है। ये सामान्य रूप से आपको याद रखना है, दो प्रकार के होते हैं। तो धात्विक खनिज किसको बोलेंगे? तो ऐसा खनिज जिसमें क्या हो, लौह अयस्क, तांबा, निकेल, मैग्नीज आदि हो, इसे क्या कहेंगे? धात्विक खनिज, यानी इसमें धातु पाया जाएगा। आपको याद रखना है बस धातु पाया जाएगा। अधात्विक खनिज में अधातु पाया जाएगा। आया समझ में? आपने पढ़ लिया है सब धातु अधातु के बारे में ऑलरेडी, तो आप लोग को यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। लौह युक्त खनिज क्या है? तो लौह युक्त खनिज और अवलह युक्त, यानी कि इस जो धात्विक खनिज है इसको दो कैटेगरी में बांट दिया गया है, ठीक है। एक लौह युक्त खनिज और एक अवलह युक्त खनिज। जिन धात्विक खनिजों में लोहा का अंश अधिक पाया जाता है वे लौह युक्त खनिज कहलाते हैं, जैसे लौह अयस्क, मैग्नीज, निकेल, टंगस्टन। यानी ये खनिज ऐसे खनिज हैं जिसमें किसका अंश पाया जाता है, किसकी मात्रा पाई जाती है, लोहे की, ठीक है। तो उसको बोलेंगे लौह युक्त खनिज। लौह अयस्क एग्जाम्पल सब आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है, ठीक है। अवलह युक्त खनिज में क्या होगा कि इसमें लोहे की मात्रा नहीं पाई जाएगी, होगा तो धात्विक खनिज ही, लेकिन इसमें किसकी मात्रा नहीं पाई जाएगी, लोहे की मात्रा। जिन धात्विक खनिजों में लोहे का अंश न्यून होता है, न्यून मीन्स बहुत कम होता है, नग्न होता है, नहीं के बराबर होता है, उसे कहेंगे अवलहयुक्त खनिज। जैसे सोना, चांदी, सीसा, बॉक्साइट, टीन, तांबा आदि। इसमें क्या होता है, इसमें आपका लोहे की मात्रा नहीं पाई जाती है। तो आपका क्वेश्चन पूछा गया था बच्चों 2011 में कि लौहयुक्त खनिज और अवलहयुक्त खनिज में अंतर बताएं, ठीक है। कब क्वेश्चन पूछा गया था? 2011 में। तो आपको ध्यान रखनी है, बहुत दिन से ये क्वेश्चन रिपीट नहीं हुआ है, तो हो सकता है ये क्वेश्चन आपका आ जाए। तो आपको कैसे लिख लेने हैं अंतर में, कुछ नहीं करना है, दो नंबर या क्वेश्चन आता है, दो ही पॉइंट आपको लिखना है, ठीक है बच्चों। यानी कि आपको स्मार्ट तरीके से आंसर लिखनी है। एक तरफ लिख देंगे आप लौह युक्त खनिज और एक तरफ कर देंगे अवलौह युक्त खनिज। इसमें कह देंगे इसकी, इसमें क्या होती है, लोहे की मात्रा पाई जाती है, इसमें लोहे की अंश, लोहे की मात्रा नहीं पाई जाती है। इसमें एग्जाम्पल दे देंगे अपने लौह अयस्क, मैग्नीज, निकेल, टंगस्टन। और इस तरफ जो अवलौहयुक्त खनिज में है इसमें सोना, चांदी, शीशा, बॉक्साइट, टीन, ये सब लिख देंगे आप लोग, ठीक है। दो से तीन ही अंतर, दो से तीन ही पॉइंट लिखना है, क्योंकि दो नंबर या क्वेश्चन है बच्चों, ठीक है। दो नंबर या क्वेश्चन में आपको ज़्यादा नहीं भरनी है अपनी कॉपी को, ठीक है। तो आप लोग को समझ में आ गया होगा लौहयुक्त और अवलौहयुक्त खनिज। अब बात करते हैं धात्विक खनिज के बारे में। मैं नीचे ये सारा चीज़ आपको दे दूंगा, वहाँ से स्क्रीनशॉट खींच लीजिएगा, ठीक है। अधात्विक खनिज, इन खनिजों में धातु नहीं होते हैं, जैसे चूना पत्थर, डोलोमाइट, अभ्रक, जिप्सम आदि। ये क्या कहलाते हैं, अधात्विक खनिज कहलाते हैं। अब जैसे बात करूं बच्चों में चूना पत्थर, क्या इसमें लोहा की मात्रा पाई जाती है, ये धातु की मात्रा पाई जाती है? तो चूना पत्थर में नहीं। डोलोमाइट, अभ्रक, ये सब में क्या होती है, ये सब अधात्विक खनिज कहलाती है। अब बात करते हैं फिर दो और भी है बच्चों, इसको याद रखना आपको। एक होता है कार्बनिक खनिज, एक होता है अकार्बनिक खनिज, ठीक है। इससे भी आपका क्वेश्चन आया हुआ है, इसलिए यहाँ पर मैंने इसको मेंशन कर दिया है आपको। कार्बनिक खनिज किसको बोलेंगे, तो इसमें क्या होते हैं, जीवाश्म होते हैं। वैसे खनिज जिसमें क्या हो, जीवाश्म की मात्रा हो। ये पृथ्वी में दबे प्राणी एवं पादप जीवों के परिवर्तन होने से बनते हैं, जैसे कोयला, पेट्रोलियम। तो ये एक बार आपका क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन कार्बनिक खनिज है, इस प्रकार से क्वेश्चन दे दिया था। वहाँ ऑप्शन दिया था कोयला, उसके बाद दूसरा ऑप्शन था आपका ग्रेफाइट, उसके बाद था ऑप्शन अभ्रक, उसके बाद था लौह अयस्क। तो कौन सा यहाँ पर कार्बनिक, ये कार्बनिक खनिज हो जाएगा बच्चों, तो आपका हो जाएगा कोयला। आपको याद रखना कोयला और पेट्रोलियम ये कार्बनिक खनिज है। अकार्बनिक खनिज इसमें जीवाश्म नहीं होते हैं, जैसे अभ्रक और ग्रेफाइट, यानी इसमें जीवाश्म की मात्रा नहीं होती है। अब जितने हम लोगों ने प्रकार को जाना बच्चों, यहाँ पर शॉर्ट करके दे दिया है, ठीक है। देखिए आप लोग अपना स्क्रीनशॉट खींच लीजिए या फिर अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। सबसे पहले खनिज, इसको हम लोगों ने बांटा धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज, यानी दो प्रकार में। अब धात्विक खनिज को हम लोगों ने क्या किया, तो धात्विक खनिज को दो प्रकार में बांट दिया, एक लौह युक्त खनिज, एक अवलौह युक्त खनिज। लौह युक्त खनिज में लोहा, मैग्नीज, टंगस्टन ये सब आ गया। अवलौह युक्त, अवलौह युक्त खनिज में क्या हो गया, तांबा, बॉक्साइट, ये आ गया आपका। अधात्विक खनिज को फिर हम लोगों ने क्या किया, तो दो भागों में बांटा, अधात्विक खनिज को भी, है ना बच्चों। तो यहाँ पर अधात्विक खनिज में हम लोगों, हम लोगों को स्पेशली रूप से याद रखना है कार्बनिक और अकार्बनिक, एक ईंधन खनिज, एक अन्य अधात्विक खनिज। इसमें क्या है, इसमें आपको याद रखना है चूना पत्थर, ग्रेफाइट, ठीक है, इंपॉर्टेंट रूप से। अब यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, ये सब क्वेश्चन पूछा गया है। धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज में क्या अंतर है, ये क्वेश्चन उन्नीस में पूछा गया था आपका। तो आप अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए या फिर आप पहले स्क्रीनशॉट खींच लीजिए। पाँच पाँच यहाँ पर अंतर दिया गया है ताकि अगर ये क्वेश्चन आपका पाँच नंबर या में पूछा जाए, यानी चार नंबर या अभी तो पाँच नंबर या नहीं पूछा जाता बच्चों, चार नंबर या क्वेश्चन आ जाए तो आप लोग तुरंत आंसर कर सकें, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को इसलिए ज़्यादा करके पॉइंट दे दिया है। और अगर आपको दो अंक के लिए पूछेगा तो आपको दो से ज़्यादा से ज़्यादा तीन अंक, तीन पॉइंट ही डिनोट करना है, तीन पॉइंट ही लिखना है। ज़्यादा पॉइंट लिखेंगे बच्चों तो टाइम जाएगा आपका, और ऊपर से क्या होगा, वो दो ही अंक के लिए है, इसलिए ज़्यादा लिखना फजूल है। धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज एक तरफ लिख देंगे, बीच में क्या कर देंगे बच्चों, एगो आप स्ट्रेट लाइन खींच देंगे, सीधी रेखा, उसके बाद एक एक करके पॉइंट लिखेंगे। धात्विक खनिज को गलाने पर धातु प्राप्त होता है, इसको जब भी आप गलाएंगे क्या प्राप्त होगा, इससे धातु प्राप्त होगा। अधात्विक खनिज को गलाने पर धातु प्राप्त नहीं होगा। ये कठोर एवं चमकीले होते हैं। जब धात्विक खनिज होगा बच्चों तो ये कैसा होगा, कठोर होगा, सख्त होगा, हार्ड होगा और चमकीला भी होगा, यानी इसमें विशेष प्रकार की चमक होगी। इनकी अपनी चमक नहीं होती है। अपवाद में कौन है, तो अपवाद में जो है आपका ग्रेफाइट है, जिसमें क्या होती है, चमक होती है, जो विद्युत का सुचालक भी होता है। यह प्राय आग्नेय चट्टानों का बना होता है, यानी यह प्राय किसमें हो, मिलते हैं, आग्नेय चट्टानों में मिलते हैं। यह प्राय परतदार चट्टानों में मिलते हैं। कौन, अधात्विक खनिज किसमें मिलते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट डाउन कर लीजिए आप लोग, परतदार चट्टान और आग्नेय चट्टान। चौथा है, इन्हें पीट कर तार बनाया जा सकता है। जब धातु की मात्रा ज़्यादा पाई जाएगी बच्चों तो इसको ता, तार बना सकते हैं, लेकिन अधात्विक खनिज को तार नहीं बनाया जा सकता। पांचवा है, यह पीटने पर टूटता नहीं है, मतलब कि चाहे तो ये क्या होगा, चौड़ा हो जाएगा, लेकिन अगर अधात्विक खनिज को तोड़ेंगे बच्चों तो ये टूट करके चकनाचूर हो जाएगा, चूर चूर हो जाएगा। आया समझ में सारा चीज़? आगे बढ़ते हैं। मैंने बता दिया था पहले ही कि यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है आपका 2011 में, लौहयुक्त खनिज और अलौहयुक्त खनिज। तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिए क्या क्या अंतर है, एक तरफ कर देंगे, उसके बाद एक करके पॉइंट लिख देंगे। वह खनिज जिसमें क्या होगा, लोहे का अंश पाया जाएगा, और अलौहयुक्त खनिज में लोहे का अंश नहीं पाया जाएगा, बहुत ही कम मात्रा पाई जाएगी। इसमें क्या होता है, ये सस्लेटी, स्लेटी होगा बच्चों, यहाँ पर सस्लेटी नहीं होगा, स्लेटी, धूसर, मटमैला आदि रंग का होगा। इसका जो कलर होगा वो स्लेटी होगा या फिर धूसर कलर का होगा या फिर मटमैला मिट्टी की कलर की तरह होगा, लेकिन ये अनेक रंग के हो सकते हैं। अलौहिक जो खनिज होता है ये अनेक तरह के हो सकते हैं। ये रवेदार चट्टानों में पाए जाते हैं। किसमें? रवेदार। जबकि ये किसमें पाए जाते हैं बच्चों? सभी प्रकार के चट्टानों में पाए जा सकते हैं। तो इसमें स्पेशली रूप से यही तीन पॉइंट दिया हुआ है और ये आपका दो नंबर या क्वेश्चन में ही पूछा जाता है बार बार, इसलिए आपको तीन अंक ही यानी कि तीन पॉइंट को ही दर्शाना है, ठीक है। तो आई थिंक आज का सारा चीज़ आप लोगों को समाज समझ में आ गया होगा बच्चों, किसी भी प्रकार की समस्या आप लोगों को नहीं रही होगी। तो हम लोग कल बात करेंगे आगे इसके खनिजों की विशेषता के बारे में, खनिजों का क्या-क्या कहाँ-कहाँ वितरण है और स्पेशली रूप से कब कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है, कौन सा पूछने की संभावना है, ये सारी चीज़ें का हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग अगर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए, अपने दोस्त यार को शेयर कर दीजिए बच्चों, लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि आप लोगों के लिए हम लोग अच्छा से अच्छा मटेरियल लेकर के आ सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।